बने रहिए हमारे साथ।
को देखना।
haryana news की editor in chief Pratima Dutta हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गई हैं। प्रतिमा, चुनावी शंखनाद हो गया है हरियाणा में, समय से पहले हरियाणा में चुनाव होने जा रहे हैं, क्या कहेंगी?
बिल्कुल ज्योति, जिस चीज का इंतजार था तमाम प्रदेशवासियों को, क्योंकि हम ग्राउंड जीरो पर लगातार जाकर उनसे चुनावों को लेकर बात कर रहे हैं। हर कोई प्रदेश में इस वक्त इंतजार कर रहा था कि आखिर लोकसभा चुनावों के बाद हरियाणा के विधानसभा चुनाव कब होने जा रहे हैं। लोकसभा चुनावों में जिस तरीके से 50-50 दोनों पार्टियों की सीटें रही, उससे ज्यादा उत्साह दोनों ही पार्टियों में नहीं, वोटर्स में भी देखने को मिल रहा है। हम लगातार अपनी यात्रा के जरिए तमाम हलकों में पहुंच रहे हैं और लोग वाकई में बहुत ज्यादा उत्साहित है। तमाम उनके मुद्दे हैं, तमाम उनकी परेशानियां हैं और इस बार वो चुनाव में जाने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और वो इंतजार अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने खत्म कर दिया है। आचार संहिता लागू हो गई है और हरियाणा में चुनावों की तारीखों का ऐलान होते ही हम सबके सामने पूरा चुनावी शेड्यूल पहुंच चुका है। चुनौतियां कड़ी हैं, बात चाहे बीजेपी की कर लें या कांग्रेस पार्टी की। कांग्रेस पार्टी भले ही जोश में हो, लेकिन किस तरीके से भीतर घात का डर पार्टी को है, पार्टी के नेताओं की गुटबाजी चरम पर है और उसको कैसे कंट्रोल किया जाना है, कैसे एक दूसरे नेताओं को ओवर पावर करने की कोशिश जो अक्सर कांग्रेस पार्टी के नेताओं में देखी गई है, उन तमाम चीजों से कैसे वो डील करेगी, ये भी एक बड़ा सवाल है। हालांकि ग्राउंड में जब हम जा रहे हैं तो सीधे सीधे वोटर्स एक ही बात कह रहे हैं कि इस बार मुकाबला बीजेपी कांग्रेस के बीच में है और किसी भी दल के लिए ज्यादा कुछ लोग बोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं ज्योति।
बिल्कुल
तो ग्राउंड पे मुकाबला, ये हर विधानसभा क्षेत्र की ज्यादातर सीटों का यही हाल है। सीधा सीधा मुकाबला बीजेपी कांग्रेस को लेकर लोग बताते हुए नजर आ रहे हैं और वोटर्स मुझे लगता है सबसे ज्यादा उत्साहित होंगे। नेता तो भले ही ये चाह रहे होंगे कि थोड़ा सा समय और मिल जाए। हम देख रहे थे जिस तरीके से मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी लगातार बड़ी बड़ी घोषणाओं के जरिए कोशिशों में थे कि जहां जहां पे परेशानियां बीजेपी को हुई हैं, जो जो सेक्टर नाराज है उनको मना लिया जाए, समझा लिया जाए, घोषणाएं कर दें, उनके लिए पॉलिसी बना दें। उसकी कोशिश तो तमाम हो गई, लेकिन अब उसमें कितने सफल हो पाए, इम्तिहान की घड़ी है। जब से मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठे हैं इम्तिहान पे इम्तिहान दिए जा रहे हैं और यह सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल इम्तिहान होगा, क्योंकि नायब सिंह सैनी के चेहरे पर ही बीजेपी चुनावी मैदान में है।
बिल्कुल
तीसरी बार अगर सरकार बनी तो अमित शाह पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि यही मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन ये राहें बहुत मुश्किल हैं ज्योति, बहुत मुश्किल है और इसको कैसे पार करेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है।
बिल्कुल बिल्कुल। नायब सैनी की सबसे बड़ी परीक्षा, मोहनलाल बड़ौली को भी चूंकि पार्टी इकाई की कमान दी गई है, दोनों के लिए एक परीक्षा होने वाली है। अब प्रतिमा, लोगों के बीच आप जा रही हैं, पूरे हरियाणा का आप दौरा कर रही हैं, चुनाव यात्रा लेकर आप निकली हैं, सभी हलकों में आप जा रही हैं, लोगों से बात कर रही हैं। भूपेंद्र हुड्डा जो लगातार ये कह रहे थे हमारी सरकार आने वाली है, 70 पार का कांग्रेस के नेता दावा कर रहे हैं, चाहे आज ही चुनाव करवा लीजिए, आपके इंटरव्यू में भी उन्होंने कहा चाहे आज ही वोटिंग करा लीजिए, हरियाणा कांग्रेस की सरकार लाने के मूड में है। दूसरी ओर बीजेपी हैट्रिक की बातें कर रही है, लोगों का जो रुख है वो क्या कह रहा है, क्या किसी तरह के संकेत मिल रहे हैं, क्या माहौल है हरियाणा में इस वक्त?
हुड्डा भले ही ये कह रहे हो कि कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है, लेकिन मुझे लगता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को ज्यादा जल्दी सरकार बनाने को लेकर हरियाणा में नजर आ रही है।
जी।
और फाइट सीधी सीधी है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल केक वॉक कांग्रेस पार्टी के लिए इस बार है और वोटर साफ तौर पर उनकी सरकार बनाने के लिए आमादा है, लेकिन जाहिर सी बात है एक एज जरूर है और उस एज को अब क्योंकि तारीखों का ऐलान हो चुका है, वो मोमेंटम कैसे बना रहेगा, कैसे पार्टी की गुटबाजी को खत्म करके कांग्रेस के तमाम नेता एकजुट होकर सरकार बनाने की कोशिशें करेंगे। और बीजेपी ने जो हाल फिलहाल में तमाम घोषणाएं की हैं, जो भी हम ग्राउंड पर जा रहे हैं तो लोग कह रहे हैं कि ये सिर्फ चुनावी रेवड़ी है, हमें मालूम है अब चुनाव आचार संहिता लगने वाली है और लोगों को था इस सितंबर में 10 सितंबर के आसपास चुनाव आचार संहिता लगेगी, तब तक बीजेपी जितनी भी घोषणाएं कर रही है, जितनी भी पॉलिसीज बना रही है, उसको लेकर बस लोक लुभावन वादे हैं।
हाँ।
अब ग्राउंड पे लोग साफ तौर पे इस चीज को समझ रहे हैं, मान रहे हैं और टक्कर जबरदस्त इस बार विधानसभा चुनावों में देखने को मिलेगी। भले ही पिछले चुनावों में बीजेपी के 75+ के दावे में, नारे में कांग्रेस पार्टी का चुनाव कहीं गुम सा गया था, लेकिन इस बार कांग्रेस पार्टी कॉन्फिडेंस से लबरेज है, ओवर कॉन्फिडेंस में है और जबरदस्त टक्कर देने के लिए दोनों पार्टियां तैयार हैं। बाकी तमाम दलों की बात कर ली जाए तो कहीं पर भी किसी का ज्यादा स्कोप नजर नहीं आ रहा है। ज्योति,
बिल्कुल। देखिए, करीब करीब एक महीना अगर सरकार को और मिलता, आप जानती हैं प्रतिमा जिस रफ्तार से नई नई घोषणाएं हो रही थी, आप कह रहे हैं कि लोग ग्राउंड पर ये कह रहे हैं रेवड़ी बांटी जा रही है, तो बीजेपी के पास ज्यादा चुनावी रेवड़ी बांटने का मौका होता, बीजेपी के लिए फायदे का सौदा होता। अब हम कह सकते हैं कि विपक्ष के नाते समय से पहले चुनाव होने को लेकर कांग्रेस के पास भी एक अच्छा अवसर हो सकता है अगर लोकसभा का चुनावी मोमेंटम अब भी बरकरार रखा जाए।
बिल्कुल समय से पहले जो चुनावों का ऐलान किया गया है उसको लेकर कांग्रेस पार्टी के तमाम नेता तो बहुत ज्यादा उत्साहित हैं और साफ तौर पे इंतजार इसी बात का कर रहे थे कि कब चुनावों की तारीखों का ऐलान हो, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं जिस तरीके की यात्रा दीपेंद्र सिंह हुड्डा द्वारा निकाली जा रही है, अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उदय भान लगातार अलग अलग दावे कर रहे हैं, अलग अलग कार्यक्रमों के जरिए अपनी सरकार बनाने का दावा पेश कर रहे हैं। ऐसे में तमाम कांग्रेस के जो लीडर्स हैं अब चुनावी तारीखों का ऐलान होने के बाद और ज्यादा मेहनत से न सिर्फ कांग्रेस के बल्कि तमाम पार्टियों के नेता तो लगेंगे ही, लेकिन कांग्रेस पार्टी सबसे ज्यादा इसलिए क्योंकि 10 साल से बीजेपी की सरकार है और सबसे ज्यादा उम्मीद अब कांग्रेस पार्टी को यही है कि हमें मौका दिया जाएगा और उस मौके को पाने के लिए कांग्रेस पार्टी को जो करना पड़ेगा, उनके लीडर्स को जो करना पड़ेगा, वो करने की पूरी कोशिश करेंगे। ज्योति,
प्रतिमा, हम बात कर रहे थे कि सीएम के लिए बहुत बड़ी परीक्षा है, भूपेंद्र हुड्डा के लिए भी चुनाव अग्नि परीक्षा होंगे। बहुत आप कह सकते हैं बड़े स्तर पर फ्री हैंड दिया गया है भूपेंद्र हुड्डा को हाईकमान की ओर से।
बिल्कुल, क्योंकि को किस तरीके से फ्री हैंड दिया गया, हालांकि कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस उसमें लगाई गई और उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। टिकटें किस तरीके से गलत बांटी कांग्रेस पार्टी ने 2019 में, उसका खामियाजा साफ तौर पे कांग्रेस पार्टी को भुगतना पड़ा और इस बार उसको लेके कोई भी कॉम्प्रोमाइज कांग्रेस पार्टी करने के मूड में नहीं है।
बिल्कुल
2024 के लोकसभा चुनावों में जो टिकटें बटी उसको लेकर हमने देखा, भले ही रार भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा में देखने को मिला, लेकिन कुमारी शैलजा को नजर आए कि अगर 2019 में भी सही टिकटें बांटी होती तो रिजल्ट कुछ और होते, क्योंकि 35 टिकटें कुमारी शैलजा के कोटे में गई और उन 35 टिकटों में से महज 4 से 5 सीटें जीतना, बाकी सारी सीटें लूज करना, कहीं ना कहीं ये दिखा रहा है कि क्या कोटा सिस्टम खत्म करके काबिलियत के आधार पर, सर्विस के आधार पर लोगों को, नेताओं को टिकट बांटी जाए तो रिजल्ट पॉजिटिव हो सकते हैं किसी पार्टी के लिए। इस बार कांग्रेस इस तरीके की गलती बिल्कुल भी करने के मूड में नहीं है।
बिल्कुल। प्रतिमा, चूंकि बीजेपी पहली बार है अपने आप में कि सीएम का चेहरा घोषित हो चुका है, नायब सैनी की अगुवाई में चुनाव लड़ा जाएगा, कांग्रेस बिना सीएम फेस के मैदान में है। आप किस तरह से देख रही हैं, किसका फायदा या नुकसान हो सकता है इसमें?
देखिए, कांग्रेस भले ही बिना सीएम फेस के मैदान में हो, लेकिन ग्राउंड पे सबको मालूम है कि हरियाणा में सीएम कौन होना चाहिए अगर कांग्रेस पार्टी की सरकार बनती है तो। ग्राउंड पे ये वोटर्स देखते हैं और बार बार कहते भी हैं, और हमारे शो को जो तमाम लोग फॉलो करते हैं उनको मालूम है ग्राउंड पे आप जाएंगे तो कांग्रेस पार्टी के किस नेता का मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठे वो देखना चाहते हैं।
बिल्कुल
ये बात किसी से भी छिपी नहीं है और कोई पूछेगा तो अपने आप सामने एक पिक्चर और उस नेता की नाम और पिक्चर सारी साथ में आ जाएगी, तो उसको लेके कोई कंफ्यूजन है ही नहीं हरियाणा के वोटर के दिल में।
जी। प्रतिमा, अंतिम सवाल आपसे, चूंकि आप ग्राउंड पर हैं, लोगों से बात आप कर रही हैं, तमाम जो नेता या राजनीतिक दलों से जुड़े लोग आपको सुन रहे हैं, आपने ग्राउंड पर जाकर क्या महसूस किया है, हरियाणा के सबसे बड़े मुद्दे क्या हैं जिन पर तमाम दलों को इस वक्त निगाहें रखनी चाहिए चुनाव के लिहाज से?
देखिए, सबसे बड़े मुद्दे ज्योति बहुत ही छोटी चीजें हैं जो जिसकी तरफ किसी ने ध्यान दिया ही नहीं है। एक वोटर को क्या चाहिए, सबसे बड़ी बात कम से कम ठीक ठाक सड़कें मिल जाएं जिसपे गड्ढे ना हो, सड़क पे आसपास घर के पास गंदगी ना हो, कम से कम एक अच्छा वातावरण हो। ये बहुत ही बेसिक सी चीज है। पोर्टल में जो तमाम परेशानियां आ रही हैं वो छोटी छोटी चीजें हैं ज्योति, और यही बहुत बड़ा मुद्दा इस बार चुनावों का है और इसी को लेकर ही खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि लोग लगातार जिस तरीके से खबरें हमारे सामने आती हैं, हम हर रोज उन खबरों से जूझते हैं।
बिल्कुल
पोर्टल को लेकर कितनी परेशानियां हैं, कभी सर्वर डाउन रहते हैं, पोर्टल में लोग धक्के खाते रहते हैं दफ्तरों में जाकर, लेकिन वो कागज अपलोड होते ही नहीं है। तो ये तमाम चुनौतियां हैं और ये बेसिक से मुद्दे हैं। अब पार्टियां इसको ही नहीं कर पाएंगी तो आप देखिए तो एक वोटर और क्या चाह रहा है आपसे, कुछ बहुत बड़ी चीजें नहीं मांग रहा है, कुछ ऐसे सपने नहीं देख रहा है वोटर जो कोई पार्टी या कोई नेता दूर कर ही नहीं सके। बहुत ही छोटी छोटी वोटर के दिल की बात है और उसको भी ना समझ पाना ये बहुत बड़ी परेशानी जाहिर सी बात है चुनावों में पार्टियों के लिए होने वाली है।
बिल्कुल। अच्छा, जो देखिए सरपंचों के लिए ऐलान किए गए हैं, किसानों की सभी फसलें एमएसपी पर लेने का फैसला लिया गया कि इसके अलावा ओबीसी को लेकर जो नए क्रीमी लेयर बढ़ाने का फैसला लिया गया कि नौकरियों को लेकर सरकार काम कर रही थी बहुत तेज रफ्तार से, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की पॉलिसी, क्या ये मास्टर स्ट्रोक साबित हो सकते हैं या सभी को चुनावी रेवड़ी लग रही है?
ज्योति ग्राउंड पे नहीं ज्योति, ग्राउंड बहुत कुछ, लेकिन ग्राउंड पे जनता जनार्दन सब जानती है कि चुनाव आने से पहले सरकार भले ही तमाम घोषणा है देश। और क्या वाकई में ये पहले नहीं हो सकता था?
हाँ
अगर इतना ही किसान हितैषी थे, अगर इतना ही कर्मचारियों को लेकर आप सोचते थे, तो ये तमाम चीजें पहले हो जानी चाहिए थी।
बिल्कुल
आपने इंतजार क्यों किया कि चुनावों से 10 दिन पहले आप इस तरीके की घोषणा करेंगे? तो वोटर है, वोटर सब जानता है, समझता है, और वोटर इस बार चुनावों में क्या फैसला करता है ये जनता जनार्दन ही जानती है। और लगातार haryana news पर देखने को मिलेगा हमारे साथ।
जी, बहुत शुक्रिया प्रतिमा, आप हमारे साथ जुड़ी और आपने ग्राउंड पर लोगों के मुद्दे क्या हैं इस वक्त हरियाणा में, क्या कोई वेव है, बीजेपी अगर सीएम फेस के साथ जा रही है, कांग्रेस अगर बिना सीएम का चेहरा घोषित किया। हालांकि प्रतिमा ये कह रहे थे कि ये तो जन जन को इस बात की जानकारी है कि हरियाणा में अगर कांग्रेस के पक्ष में माहौल है तो किस नेता की वजह से या किसे भावी सीएम के तौर पर कांग्रेस से जुड़े लोग देख रहे हैं। तो चुनावी शंखनाद हो चुका है, साथ ही ग्राफिक्स के जरिए हम आपको बता रहे हैं पिछली बार का चुनाव परिणाम क्या था, तमाम दलों का प्रदर्शन क्या था। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनकर उभरी थी बीजेपी, बहुमत नहीं मिल पाया था। जननायक जनता पार्टी के 10 विधायकों को साथ में लेकर सरकार बनाई गई थी, कुछ निर्दलीय भी साथ में आए थे। लेकिन 2019 से लेकर 2024 तक विधानसभा चुनाव के लिहाज से, संख्या के लिहाज से आप जानते हैं विधानसभा में गणित बदला है, अंकगणित बदला है, बहुत सारे मुद्दे इस दौरान वो रहे जिन पर सरकार को घेरा भी गया है। 3 बाय इलेक्शन हरियाणा में हुए हैं और तीनों ही बाय इलेक्शन में तीनों अलग अलग दलों की, जिसमें हम बात करें कांग्रेस, इनेलो और बीजेपी की जीत हुई है। तो हम तमाम मुद्दों को लेकर बात करने जा रहे हैं, चुनावी माहौल को लेकर बात करने जा रहे हैं, चुनावी तारीखों को लेकर हम चर्चा करने जा रहे हैं। चलिए सीधे आपको लिए चलते हैं विशेष।